नमस्कार, वंदे मातरम। आज की खास बात वीर सिंह के साथ में मैं वीर सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मॉइल माइंस में जो डुप्लीकेट ईटीपी यूज़ की गई थी उस संबंधित एक बड़ी खबर आप तक लेकर आ रहे हैं लेकर आ रहे हैं कि सूत्र बताते हैं कि जो ट्रक मालक थे जिन्होंने इसमें मॉइल माइंस में जो रेत सप्लाई किए थे, जिन जिन के ट्रक थे, उन सभी ट्रक मालिकों पे पेनाल्टी बैठने वाली है। अब किसके कितने ट्रिप है और किस मात्रा में पेनल्टी बैठेंगी वो हम जल्द आपको बताएंगे। जैसे ही पेनल्टी बैठेगी हम उसकी खबर आप तक लेकर आएंगे। लेकिन एक बड़ी खबर है कि उनके ऊपर पेनल्टी बैठने वाली है और एक पेनल्टी की रकम जो है वो कई गुना ज़्यादा हो सकता है, ऐसा सूत्र बता रहे हैं। और आरआरसी, रॉयल्टी रेवेन्यू सर्टिफिकेट जिसे कहा जाता है, वो आरआरसी इनके सारे जो दस्तावेज हैं, ज़मीन है, उनके सात बारह पे आरआरसी चढ़ सकते हैं। और महसूल विभाग एक समय तय करेगा, अगर उस समय तक अगर वो चुकाया नहीं गया तो उनकी ज़मीनों की नीलामी कर दी जाएगी। राजस्व का जो नुकसान हुआ है उसे कहीं ना कहीं कई गुना उसे वसूला जाता है, यही नियम है और इस नियम के तहत वो वसूला जाएगा। इस केस में एक और नई बात सामने आई है कि इस केस के जो जांच अधिकारी थे बोरगड़े जी, उनका तबादला कर दिया गया है और अभी इस केस के मोइल का जो केस है ईटीपी डुप्लीकेट ईटी वाला, इस केस के जांच अधिकारी संकेत चौधरी हैं जो एपीआई हैं, जो दो दिन पहले ही अभी नियुक्त हुए हैं इस केस की जांच के लिए। तो बड़ी खबर यह है कि सारे ट्रक मालिकों पे बड़ी पेनल्टी बैठने वाली है, क्योंकि सूत्र ये बताते हैं क्योंकि इस केस में इस जो भी कारनामे हुए हैं इसमें जो मुख्य आरोपी है उसका नाम सामने अभी कोई नहीं ले रहा है और इसीलिए शायद ऐसा हो सकता है कि जितने भी ट्रक मालक है उनके ऊपर भारी भरकम पेनल्टी लगाया जाएगा, क्योंकि ये वसूला ही जाएगा। क्योंकि आरोप तो सिद्ध हो चुके हैं, क्योंकि आ, माल सप्लाई किया गया यानी कि रेत को सप्लाई किया गया है, वहाँ पे बिल निकले हैं, पेमेंट हुए हैं और काफ़ी चीज़ें हैं, लेकिन आरोपी और कितने हैं वो देखने वाली बात है। आप हमारे साथ जरूर जुड़े रहें, अधिक जानकारी के साथ हम जल्द लौटेंगे। आप देखते रहें INBCN NEWS अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। जय हिंद।